दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि जीएसटी अप्लाई करते समय आपको लास्ट में आधार ऑथेंटिकेट करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप आधार ऑथेंटिकेट नहीं करते हैं तो आपका सर्टिफिकेट जनरेट नहीं होता है। अगर आप आधार ऑथेंटिकेट कर देते हैं तो आपका सर्टिफिकेट तीन दिन के बाद ही जनरेट हो जाता है। सो गाइस, आज के इस वीडियोस में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आपका भी जीएसटी का आधार ऑथेंटिकेट system error दिखा रहा है, अगर आपका GST Aadhar Authentication नहीं हो पा रहा है तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियोस में हमने आप लोगों को फुल प्रोसेस में बताया है कि किस तरीके से आप अपना आधार ऑथेंटिकेट कर पाएंगे।
अगर आप
साथ ही साथ आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियोस को अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। सो अगर चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जब आप जीएसटी अप्लाई करने जाएंगे वहां पे लास्ट स्टेप में आपको आधार ऑथेंटिकेट का ऑप्शन मिलेगा। जैसे आप आधार ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके जीमेल आईडी पे एक लिंक दिया जाएगा, जिस लिंक पे क्लिक करके आप अपना आधार ऑथेंटिकेट कर सकते हैं। ईमेल पे आए हुए लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे ड्यू ई के वाई सी का डैशबोर्ड खुल के आ जाएगा। अगर आप अपना के वाई सी करना चाहते हैं, आधार ऑथेंटिकेट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है। टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे आपको दो तरीके से आप अपना केवाईसी कर सकते हैं, एक तो वी आई I D से और एक आधार नंबर से। तो यहाँ पे हम अपना आधार नंबर से केवाईसी कंप्लीट करने वाले हैं, तो आधार वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देंगे यहाँ पे आपको आधार एंटर करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आप अपना आधार एंटर कर देना है। आधार एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको वैलिडेट आधार नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, जिसे आपको यहाँ पे नीचे फिल कर देना है। एंटर ओटीपी वाले ऑप्शन में आप अपना ओटीपी को एंटर कर दीजिएगा। ओटीपी एंटर करने के बाद यहाँ पे वैलिडेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका आधार ऑथेंटिकेट सक्सेसफुली हो जाएगा। सो गाइस, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो Aadhaar has been successfully verified हो चुका है, आधार ऑथेंटिकेट यहाँ पे हमारा हो चुका है। यहाँ पे आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे आपके आधार का सारा डिटेल यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। सो गाइस, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमारा हमारा आधार ऑथेंटिकेट सक्सेसफुली हो चुका है और हमारा जो डिटेल है वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से अब आप अपना आधार ऑथेंटिकेट कर सकते हैं। जो भी जीएसटी के लिए अप्लाई किए हैं आप लोग आप अपना आधार ऑथेंटिकेट कर सकते हैं। तो ये जो system error का ऑप्शन था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो अगर आप लोग हमारा ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि वो भी अपना आधार ऑथेंटिकेट सक्सेसफुली कर पाए। सो गाइस, ये वीडियोस आप लोगों को कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स के द्वारा ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर नए मेहमान आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियोस को अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। सो गाइस, मिलते हैं अगले वीडियोस में किसी और नए धमाकेदार वीडियो के साथ। जब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।